ओसिया का किसान, क्योंकि उनको भरोसा है दिव्या पर, भरोसा है दिव्या पर कि मैं जितनी खड़ाई करूंगा उतनी खेती होएगी, बारंबार होएगी। मुझे कोई बताए कि बीजेपी के कार्यकाल के अंदर कितने हॉस्पिटल, कितनी सीएचसी आई थी? कितनी सीएचसी आई थी? जीरो, not out. हम हैं, हम not out हैं। और वो हर बात पे टंकी कितनी? जीरो। सीएचसी कितनी? जीरो। और फिर कहते हैं कि हम ओसिया के विकास की नई गाथा लिखेंगे। विद्युत के अंदर मुझसे पहले बता रहे थे और मैं पहले बता चुकी हूं, क्योंकि मैं किसान वर्ग से आती हूं और हमारे पास में कोई वैकल्पिक स्रोत नहीं है आय का। हमारे यहां कोई फैक्ट्रियां नहीं है, कोई मजदूरी पे नहीं जा सकता है और हम पूर्ण तरीके से खेती पर निर्भर हैं। तो जो हमारी आजीविका है उसको कैसे सुरक्षित किया जाए? कई बार ओलावृष्टि हो जाती है, कई बार बारिश ज्यादा हो जाती है, कई बार होती नहीं है, अकाल पड़ जाता है और किसान हमेशा दोहरी मार झेलता है। किसान की आय तो दुगनी हुई नहीं, तीन काले कानून आए तो मैं राकेश टिकैत जी के साथ दिल्ली में बैठी थी, अभी किशन खुड़ीवाल जी बता रहे थे। तो मैंने एक चीज तरकीब लगाई, मैंने कहा क्या किया जा सकता है कि ओसिया के किसान को एक सुरक्षा का भाव दे सके, क्योंकि प्रकृति की मार को हमारे हाथ में नहीं है। तो मैंने कहा विजिलेंस नहीं आएगी ओसिया के अंदर, निर्बाध बिजली ओसिया के किसान को मिलनी चाहिए। पहले आप सोते थे, गेट पे पहरा देते थे कि विजिलेंस आ जाएगी, क्या हाल होते थे वो तो मैंने आपसे जब व्यक्तिगत संवाद किए, मीटिंगें करी तो सब मांड के बताया आपने मुझे। राज कैसा चाहिए, विजिलेंस वाला या बिना विजिलेंस वाला? नहीं नहीं, फिर बताओ राज कैसा चाहिए? तो हमने किसानों को एक सुरक्षा का भाव देने की कोशिश करी कि वो निर्बाध बिजली मिलती है तो वो पांच बीघा की जगह आठ बीघा बोता है कि नहीं मुझे पर्याप्त बिजली मिल जाएगी, मैं कर सकता हूं, मैं आठ बीघा बो सकता हूं। उसको विश्वास था और उसने बीज का खर्चा वर्चा लगाकर खेती करी, खड़ाई करी और आठ बीघा बोई कि आठ बीघा बोता हूं मुझे बिजली मिलेगी। बीच में ट्रिपिंग की समस्या आई तो मैंने मुख्यमंत्री जी से बात करी और मैंने कहा जी ट्रिपिंग की समस्या आई है, अपनी क्षमता से डबल खेत की जोत कर रहा है ओसिया का किसान, क्योंकि उनको भरोसा है दिव्या पर, भरोसा है दिव्या पर कि मैं जितनी खड़ाई करूंगा उतनी खेती होएगी, बारंबार होएगी।